बॉलीवुड इंडस्ट्री में काला चश्मा और लड़की ब्यूटीफुल जैसे कई हिट सॉन्ग गाने वाली फेमस सिंगर नेहा कक्कड़ का आज जन्मदिन है। नेहा कक्कड़ कभी जागरणों में माता की चौकी और भजन गाया करती थीं। अब नेहा कक्कड़ किसी पहचान की मोहताज नहीं है। नेहा ने शादी प्रोग्राम में भी जमकर गाया है। बर्थडे पर हम आपको बता रहे हैं कैसे भजन गाने वाली ये लड़की छोटे शहर से निकलकर बॉलीवुड सिंगर बन गई थी। ऐसे में नेहा के साथ कई बुरी घटनाएं भी हुई थीं, जिनमें से एक वीडियो काफी वायरल हुआ था, जब नेहा से एक शादी में जबरदस्ती गाने गवाए गए थे। वेहा के साथ साल 2017 फरवरी में चौंकाने वाला वाकया सामने आया था। दरअसल नेहा एक वेडिंग सेरेमनी में परफॉर्म करने पहुंची थीं, जहां उन्हें पहले तो धोखे से बुलाया गया, फिर तबीयत खराब होने के बावजूद भी उनसे जबरदस्ती परफॉर्म कराया गया। नेहा की तबीयत इतनी खराब हो गई कि वो स्टेज पर ही चक्कर खाकर गिर पड़ी। नेहा स्टेज पर ही फूट फूट कर रोने लगी। नेहा ने शादी में बुलाए जाने से लेकर जबरदस्ती इतने मेहमानों में गनवाने तक पर आपत्ति जताई। नेहा कहती रही कि वह नहीं गा पाएंगी, लेकिन किसी ने न सुनी। नेहा ने इसके बाद फेसबुक पर अपना वीडियो शेयर कर दिया। सोशल मीडिया पर नेहा ने सारी सच्चाई खोल दी। नेहा के करोड़ों फैंस ने इस पर कड़ी नाराजगी जताई। वीडियो जमकर वायरल हो गया। नेहा ने बताया कि उन्हें प्री वेडिंग सेरेमनी बोलकर एक्चुअल शादी में धोखे से बुलाया गया। फिर भी नेहा ने कमिटमेंट के चलते वहां एक घंटे परफॉर्म किया, लेकिन तबीयत खराब होने पर जब नेहा ने मना किया तो उनसे जबरदस्ती परफॉर्म कराया, जिससे नेहा काफी हर्ट हुई। इस वाकये के बाद नेहा काफी रोई भी। नेहा का ये वीडियो काफी वायरल हुआ था। इस वीडियो में लोग उन्हें देखकर दुखी हो रहे थे। नेहा कक्कड़ काफी बातूनी और हंसमुख हैं। ऐसे में वे जल्दी लोगों से घुल मिल जाती हैं।